नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे। बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह। आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi. और आज जो हम आपके लिए जानकारी लेके आए हैं विजया एकादशी का ले आए हैं। आज 2 मार्च दिन शनिवार को विजया एकादशी है और इसका एक अद्भुत महत्व है, विलक्षण महत्व है। इस महत्व का आप जितना आनंद ले सकते हैं लीजिएगा। आज विजया एकादशी का एक विशेष उपाय हम आपको बताएंगे कार्यक्रम के ही दौरान, तो पूरे कार्यक्रम आप हमारे साथ बने रहिएगा, ऐसा ना हो कि आप भाग जाएं बीच से ही। विजया एकादशी के पूजन का शुभ मुहूर्त हम बताएंगे, कब आप इसके लिए पूजा कर सकते हैं और अगर आप पूजा उस मुहूर्त में ना कर पाएँ तो कब आप पूजा करें। विजया एकादशी के विषय में बस थोड़ा सा मैं आपको जानकारी दे देता हूँ। फाल्गुन माह कृष्ण पक्ष की एकादशी को विजया एकादशी कहते हैं। इस बार आज अर्थात 2 मार्च दिन शनिवार को एकादशी ये पड़ रहा है। इस एकादशी के विषय में जानकारी ये मिलती है कि जनरली सामान्य रूप से जो शास्त्रों में वर्णित है, भगवान श्री राम ने समुद्र पर विजय प्राप्त करने के लिए इस एकादशी का व्रत किया था। कहा जाता है इसी व्रत करने के बाद समुद्र ने भगवान श्री राम को रास्ता दिया था जाने के लिए, श्रीलंका पर चढ़ाई के लिए। और मान्यता यह भी है कि श्री राम के इस व्रत के प्रताप से ही वो रावण पर विजय भी प्राप्त किए, अतएव इसका नाम विजया एकादशी पड़ा। विजया एकादशी के दिन अगर आप व्रत करते हैं, भगवान विष्णु का पूजन करते हैं, वंदन करते हैं, श्री रामचरितमानस का पाठ करते हैं, तो आपके समस्त मनोकामनाओं को ये पूर्ण करता है, ऐसी मान्यता शास्त्रों में वर्णित है। आइए अब हम आपको बताते हैं आज का शुभ पंचांग। फाल्गुन माह कृष्ण पक्ष एकादशी तिथि, तदनुसार विजया एकादशी। चंद्रमा दोपहर बारह बज के अड़तीस मिनट तक धनु राशि में है, इसके बाद makar राशि में प्रवेश। नक्षत्र उत्तराषाढ़ा और योग व्यतिपात, तदनुसार दिनांक 2 मार्च दिन शनिवार। शनिवार को राहु काल का समय होता है सुबह 9 बजे से दस बजकर तीस मिनट तक। इसमें शुभ काम नहीं करने चाहिए। और गुलिक काल सुबह छः बजे से सात बजकर तीस मिनट तक, इसमें आपको समस्त शुभ कार्य करने की छूट होती है, आपके काम बनने शुरू हो जाते हैं। वीकेंड है आज, शनिवार का दिन है, सप्ताह का अंतिम दिन है। तो आइए बताते हैं आज के दिन mesh से लेकर meen तक वालों के लिए क्या कुछ मिलने वाला है। जानकारी दो और देते हैं। आप हमसे 5 मार्च तक लगातार गाजियाबाद में मिल सकते हैं। 6-7 को आप हमसे डायरेक्ट मुलाकात कर सकते हैं पुणे में। 8, 9, 10 को आप हमसे मिल सकते हैं मुंबई में। ये मीटिंग आप ज्योतिषीय कंसल्टेंसी के लिए भी कर सकते हैं और कल्चर वैली की शाखा खोलने के लिए भी कर सकते हैं। कल्चर वैली आपकी अपनी शाखा है। कल्चर वैली के साथ आप किसी भी तरह से एसोसिएट होते हैं, आपके लिए ये पॉजिटिव रहता है। Thank you so much. आइए अब बात करते हैं mesh राशि की।
mesh वालों के शिक्षा में आज कुछ रुकावटें आ सकती हैं। परिवार की कुछ जिम्मेदारियां एकदम से आपको पढ़ाई करने से रोक सकती हैं। आपकी शिक्षा आज प्रभावित हो रही है। व्यापार, व्यापार में आज शुभता प्राप्त होगी। चंद्रमा धनु से मकर में प्रवेश करेंगे तो यह आपके लिए कार्यक्षेत्र की वृद्धि कराने वाला होगा। काम बढ़ सकता है, वर्कलोड बढ़ सकता है। प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर की नौकरी करने वालों के लिए कुछ स्थिति आज विकराल हो सकती है। कुछ स्थितियों में आज मामला गड़बड़ हो सकता है। तो अगर आप mesh राशि के हैं तो प्राइवेट सेक्टर में आज बहुत शांत रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र, बॉस से प्रसन्नता रहेगी। आज बॉस आपको कुछ कार्यभार ज़्यादा दे सकते हैं। इंक्रीमेंट की संभावनाएं बन रही हैं। सरकारी क्षेत्र वालों को आज कुछ विशेष लाभ मिलेगा। दाम्पत्य जीवन, mesh राशि वालों के दाम्पत्य जीवन की स्थितियां आज यात्रा के कारण थोड़ा सा कष्टप्रद रहेगा। कुछ चोट चपेट की संभावनाएं भी बन रही हैं। तो स्वयं को साध के रखें, शांत रखें, ये आपके लिए शुभ होगा। लव लाइफ, लव लाइफ की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। प्रेम जीवन में किसी न किसी का आज आगमन होने वाला है। प्रेम की बगिया महकने लगेगी, शुभता की वृद्धि होगी। क्या खास आपको उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि mesh है? पहले स्वास्थ्य जानिए। आज सर में भारीपन, आंखों की समस्या और त्वचा की दिक्कत छेड़ेगी आपको। उपाय क्या करना चाहिए? आज घर के सामने के किसी भी पौधे को ऐसे स्पर्श कर दीजिएगा, बस। क्या नहीं करना है? आज दोपहिया वाहन से लंबी यात्रा नहीं करना है। लाल रंग शुभ है, बासठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृषभ राशि, आज वृषभ राशि वालों के लिए दोस्तों का साथ बना रहेगा। किसी बढ़िया दोस्त के साथ शिक्षा में स्तरीय सुधार लाएंगे। अगर आपकी राशि वृषभ राशि है तो हो सकता है कि आज अचानक से कुछ ऐसी स्थिति भी आ जाए शिक्षा के मामले में जो आपके लिए कई अर्थों में घातक हो जाए। एग्जाम में रिजल्ट नेगेटिव आ सकता है। व्यापार की स्थिति थोड़ी सी डामाडोल रहेगी। कुछ व्यापार करने में आज रुपए के लेन देन की स्थिति बिगड़ सकती है। आप चीट हो सकते हैं, आप पर धोखा का भी लग सकता है। अगर आपकी राशि वृषभ है तो आज व्यापार को ज़्यादातर इस प्रकार से स्थिति बनाकर रखिएगा जो आपने कभी कल्पना भी नहीं किया था कि अब ये स्थिति व्यापार में भी आएगी। तो रुपए पैसे बचा कर रखें। प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर में स्थिति बहुत अच्छी है। प्राइवेट सेक्टर में कोई समस्या नहीं आएगी। हो सकता है कि प्राइवेट सेक्टर में आज नई नौकरी की संभावनाएं आपके किसी दोस्त की मदद से मिल जाए। सरकारी क्षेत्र, वृषभ राशि वालों के लिए गवर्नमेंट सेक्टर में प्रमोशन आज तय है। हाँ, मनचाहे स्थानांतरण में आपको दिक्कत हो सकती है। वृषभ राशि, लव लाइफ और मैरिड लाइफ दोनों में डामाडोल स्थिति रहेगी। पुरुष जो वृषभ राशि के हैं उनको आज दिक्कत हो सकती है, उन्हें आज दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। पुरुषों को थोड़ा सा वाणी पर ध्यान दे दें और बहुत ज़्यादा एग्रेशन ना दिखाएं। लव लाइफ के बाद स्वास्थ्य, आज के दिन चंद्रमा के उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में रहने के कारण शुगर लेवल आपका बढ़ सकता है। दोस्ती में आज कुछ खाने पीने में व्यतिक्रम होगा, भाई मित्र ने कुछ खिला पिला दिया और आज शुगर बूस्ट कर जाएगा, ध्यान दीजिएगा। क्या विशेष आज उपाय करना चाहिए? आज काला रंग जरूर धारण करें। क्या नहीं करना है आज वृषभ राशि वालों को? किसी भी दोस्त के साथ अभद्र व्यवहार नहीं करना है। काला रंग शुभ है। उनहत्तर प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। mithun राशि, शिक्षा में सुधार की संभावनाएं बन रही हैं। आज एग्जाम क्वालिफाई कर लेंगे। कोई खास समस्या आज आपको परेशान कर सकती है। व्यापार में जल्दीबाजी का निर्णय घातक हो सकता है। आर्थिक स्थिति आज कुछ गड़बड़ दिखाई दे रही है। अगर आपकी राशि mithun है तो थोड़ा अपने आप पर आज व्यापारिक दृष्टिकोण से पाबंदियां लगाइएगा। प्राइवेट सेक्टर, दोस्त की मदद और प्राइवेट सेक्टर का जंप अद्भुत रहेगा आज। विदेश से भी बहुत बढ़िया ऑफर आ सकता है आपके लिए। आज mithun राशि वालों के लिए दोस्ती में बहुत मजबूती आएगी। धन की स्थिति भी आज बहुत अच्छी रहेगी। सरकारी क्षेत्र, सरकारी क्षेत्र में कुछ नया करने का आज विशेष लाभ आपको मिलेगा। हो सकता है कि परिस्थितिवश कुछ आज ऐसा भी हो जाए कि अकस्मात कुछ उल्टा पुल्टा सा निर्णय ले लें आप। तो अगर आप प्राइवेट सेक्टर में हैं तो आप बहुत सावधान रहें। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए स्थिति फिर भी ठीक है। हो सकता है कि आज बॉस खुद आपको कुछ बड़ा उपहार दे दे। आज प्रमोशन के भी चांसेस mithun वालों के बहुत प्रबल हैं, ये भी आज हो सकता है। दाम्पत्य जीवन की उठापटक के बीच में आज चंद्रमा का परिवर्तन थोड़ा सा नकारात्मक है, क्योंकि आपके अष्टम भाव में अचानक चंद्रमा जब आएगा तो इच्छाएं कुछ प्रबल हो सकती हैं, उन पर आपको बहुत अंकुश लगाना होगा।
Love life, love life आज बहुत अच्छी रहेगी। लव लाइफ में कोई समस्या नहीं दिखाई दे रही है, चीज़ों को आप मेटेरियलाइज कर सकते हैं। mithun राशि, स्वास्थ्य, स्वास्थ्य में आज पेट से संबंधित कुछ समस्याएं विशेष रूप से परेशान करेंगी, अदरवाइज चीज़ें सकारात्मक हैं, शुभ हैं। क्या खास उपाय करना चाहिए? आज किसी को फल का दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? आज उधार किसी को नहीं देना है, कैश। ऑरेंज कलर शुभ है, तिरपन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। अगली राशि kark. kark राशि वालों के लिए परिस्थितियों को प्रतिकूलता से अनुकूलता में परिवर्तित कर देंगे आप। शिक्षा में खूब मन लगेगा। आज शिक्षा के क्षेत्र में कुछ बड़े फैसले लिए जा सकते हैं जो कि आपके लिए बेहद शुभ और सकारात्मक होगा। kark राशि के लिए अगली स्थिति जो व्यापार की है उसमें कुछ उधार आदि लेने के आज संयोग बनेंगे, लिया जा सकता है, लेकिन mithun वाले से तो पाएंगे नहीं क्योंकि मैंने उधार देने से मना कर दिया है, तो kark वाले को ढूंढ लीजिएगा। व्यापार में आज स्थिति अच्छी है। व्यापार के बाद प्राइवेट सेक्टर, kark राशि वालों के प्राइवेट सेक्टर में सब कुछ सकारात्मक होगा। हो सकता है कि प्राइवेट सेक्टर में कुछ आज बड़ा करने का भी मौका प्राप्त हो जाए। बॉस आपसे प्रसन्न रहेंगे। किसी महिला मित्र की मदद से नई नौकरी की भी चांसेस बन रहे हैं। सरकारी क्षेत्र विलक्षण रहेगा, बॉस भी प्रसन्न रहेगा, बड़ी जिम्मेदारियां आपको देगा, स्थितियों को आप अपने पक्ष में पाएंगे। अगर आपकी राशि kark है तो आज को पूरी तरह से जीने का मौका आपको मिल जाएगा सरकारी क्षेत्र में, मतलब फुल हैंड आपको आज छूट मिलेगा। kark राशि, अगली जानकारी लव लाइफ और मैरिड लाइफ। kark राशि वालों की आज मैरिड लाइफ में बहुत अच्छी स्थिति रहेगी। दोपहर तक संभालिएगा, जैसे ही चंद्रमा आपके सातवें में आएगा छठे से, अरे अद्भुत रहेगा। बहुत पुराने पुराने गिले शिकवे आज सब दूर हो जाएंगे और आप गले मिलिएगा। अगर आपकी राशि kark है और लव लाइफ में आप हैं तो आज डेट पर जाया जा सकता है। उपहार का एक्सचेंज आपके लिए शुभ होगा। स्वास्थ्य, स्वास्थ्य के लिए त्वचा की दिक्कत और कुछ पेट से संबंधित समस्याएं आज परेशान कर सकती हैं। चंद्रमा छठे से सातवें में आएगा। kark राशि, स्वास्थ्य के बाद उपाय क्या करना है? अगर आपकी राशि kark है तो आज कच्चा दूध शिवलिंग पर चढ़ाइएगा। क्या नहीं करना है आज? आज किसी भी बड़े के साथ अभद्र व्यवहार नहीं करना है। पीला रंग शुभ है, पचहत्तर प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। singh राशि, singh राशि वालों के लिए आज का दिन बेहद खास और अहम माना जाएगा, क्योंकि आज शिक्षा में बहुत बढ़िया सफलता के संकेत हैं। आज हो सकता है कि आप जो भी पढ़ाई करेंगे वो आपके लिए बहुत फेवर में जाएगा, वो आपके लिए बहुत सकारात्मक होगा। आज singh राशि वालों का प्रभाव स्वयं पर बहुत पॉजिटिव रहेगा। पढ़ाई के मामले में आज आप अनुकरणीय कार्य करेंगे, मतलब लोग आपको फॉलो करेंगे। कोई भारी भरकम हिंदी आती है तो हिल जाते होंगे आप लोग, है ना। singh राशि, शिक्षा के बाद व्यापार। व्यापार में आज आशातीत सफलता मिलेगी। हो सकता है कि व्यापार में आपके फैसले आज बहुत पुराने किसी नुकसान की भरपाई कर दे। आज चंद्रमा का प्रभाव आपके लिए सकारात्मक रहेगा। उधार गया पैसा आज वापस आ जाएगा। प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर में नई नौकरी की संभावनाएं आज मत तलाशें, संभावना है ही नहीं। अगर आपकी राशि singh है तो आपके लिए अन्य प्रकार से भी आज लाभ की स्थिति बन सकती है। प्राइवेट सेक्टर में बड़े जंप की संभावना भी बन रही है। दोस्त मदद करेगा। सरकारी क्षेत्र, रुके काम भी आज बन जाएंगे। सरकार से कुछ विशेष मदद मिल सकती है। सरकारी क्षेत्र में आपका नाम दबदबा बढ़ सकता है। दाम्पत्य जीवन, स्थितियां सकारात्मक रहेंगी। दाम्पत्य जीवन में किसी नए का प्रवेश खुश कर जाएगा। कुछ अच्छा होने की खुशी भी आज आपको दिल से मिल जाएगी। कुछ और भी अच्छा आप पाएंगे। singh राशि, लव लाइफ, प्रेम जीवन में थोड़ी बहुत विसंगतियां तो हैं, लेकिन उनसे भी आप बाहर निकल सकते हैं। एक दूसरे को समझना कोई बहुत कठिन नहीं है। आपको तो कोई समझ नहीं पाएगा, कम से कम आप ही समझ लीजिएगा। स्वास्थ्य, स्वास्थ्य के मामले में स्थिति आज सामान्य रहेगी। पुरानी बीमारियों से बाहर निकलेंगे। दवाओं का सेवन समय से करें, शुभ होगा। उपाय क्या करना है? आज सरसों का तेल हल्का सा अपने दाहिने पांव के अंगूठे में लगा लीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? आज पत्नी से उलझना नहीं। आसमानी रंग शुभ है। इकसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। kanya राशि, शिक्षा में बहुत अच्छी सफलता मिलेगी। परीक्षाएं आज अनुकूलता प्रदान करेंगी। व्यापार, बड़े फैसले आपके कारगर साबित हो रहे हैं। व्यापार में रुका धन आज वापस मिल जाएगा। प्राइवेट सेक्टर, नई नौकरी की संभावना तो है, लेकिन प्रमोशन आज नहीं हो पाएगा। आज कार्य क्षेत्र की वजह से आप कहीं यात्रा पर भी जा सकते हैं। सरकारी क्षेत्र, जमीन में निवेश किया जा सकता है। आज बच्चे की शादी को लेकर के आशान्वित रहेंगे आप।
kanya राशि, मैरिड लाइफ। मैरिड लाइफ में किसी अन्य का प्रवेश आज आपको हिला जाएगा। पत्नी के साथ मतभेद गहरा हो सकते हैं। आज पति पत्नी सेपरेट होने की संभावनाएं हैं। kanya राशि, लव लाइफ की स्थिति बहुत अच्छी है, सकारात्मक है, डेट पर जाया जा सकता है। स्वास्थ्य, स्वास्थ्य में आज दवाओं का रिएक्शन देखने को मिल सकता है। कुछ स्थितियां आज प्रतिकूल हो रही हैं। उपाय, आज किसी को जल का दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? आज माँ के साथ अभद्र व्यवहार नहीं करना है, माँ को जवाब नहीं देना है। ब्राउन कलर शुभ है, पैंसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। tula राशि, शिक्षा में कुछ उठापटक के साथ उन्नति तो है, लेकिन ये उठापटक आपको हिला देगा। व्यापार में आज फैसले की घड़ी है, बड़ा फैसला आपके लिए फेवरेबल रहेगा, शुभत्व प्रदान करेगा। धन की स्थिति से भी आज बहुत सकारात्मक संतोषजनक स्थितियां दिखाई दे रही हैं, तो व्यापार में आज धन भी आपके पास अच्छा आ रहा है। प्राइवेट सेक्टर, tula राशि वालों के प्राइवेट सेक्टर में कुछ नकारात्मकता है, कुछ गड़बड़ है, हो सकता है कि परिस्थिति एकदम से आपके लिए प्रतिकूलता प्रदान कर दे। tula राशि, सरकारी क्षेत्र, सरकारी क्षेत्र में मामला संतोषजनक रहेगा, प्रमोशन के चांसेस हैं। आज दूर देश कहीं स्थानांतरण हो सकता है, यात्रा भी आज कार्य क्षेत्र की वजह से करना पड़ सकता है। दाम्पत्य जीवन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। tula राशि वालों के लिए आज चंद्रमा बहुत मजबूत स्थिति में है, ये आपके लिए शुभ और सकारात्मक होगा, अर्थात आपके चौथे भाव में चंद्रमा आने वाला है। लव लाइफ, लव लाइफ में किसी अन्य का प्रवेश या अगर सिंगल थे तो आज प्रपोजल भी आपको मिल सकता है। ये आपके लिए शुभ तो होगा, आपको अंदर से भी प्रसन्न रखेगा। क्या खास आपको उपाय करना चाहिए बताएंगे। स्वास्थ्य जान लीजिए। स्वास्थ्य के मामले में कोई पुरानी बीमारी एकदम से बढ़ सकती है, उस पर आपको अंकुश लगाने के लिए हर संभव कोशिश करनी चाहिए। tula राशि, उपाय क्या करें आप? आज हल्दी जल में डाल के नहाना है। क्या नहीं करना है? आज किसी महिला मित्र को अपने सीक्रेट्स ना बताइएगा। बादामी रंग शुभ है, चौवन प्रतिशत का भाग्य है। vrishchik राशि, शिक्षा में आज सफलता मिलेगी। आज पारिवारिक माहौल सुखद रहेगा, जिससे आपका मन काम में लगेगा, पढ़ाई आप कर ले जाएंगे। व्यापार उत्तम योग है, आज सफलता मिल सकती है। व्यापार में आज बड़े फैसले लिए जा सकते हैं और बहुत सकारात्मक प्रभाव बदलाव वाला दिखाई दे सकता है। प्राइवेट सेक्टर, स्थितियां सकारात्मक हैं, नई नौकरी की संभावनाएं हैं। आज कार्यक्षेत्र में नकारात्मकता से बचेंगे। उत्तम संकेत हैं, हर संभव उन्नति प्राप्त करेंगे आप। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति और भी अच्छी रहेगी vrishchik राशि वालों के लिए, प्रमोशन भी हो सकता है। सरकारी क्षेत्र में थोड़ा सा मामला उल्टा है, रुपया पैसा फंस सकता है। आज कुछ किसी को आप पैसा दे सकते हैं कुछ लाभ लेने के लिए और वो उल्टा पड़ सकता है, तो इससे भी आपको बचने की आवश्यकता है। vrishchik राशि, लव लाइफ और मैरिड लाइफ दोनों की कंबाइंड स्थिति अगर हम देखें तो आज दोनों में उलझनें बढ़ रही हैं। लव लाइफ में आपको सामने वाला समझ नहीं पाएगा और आप सामने वाले को समझ नहीं पाएंगे, ये थोड़ा सा निगेटिव रहेगा। इस पर आपको बहुत ध्यान देने की आवश्यकता है। vrishchik राशि, हो सकता है कि अचानक से आज कुछ फैसले आपके लिए उल्टे सीधे हो जाएं। आपको अपनी तरफ से बहुत सकारात्मक और सोच पाल के रखना है लव लाइफ में। अपयश के शिकार भी हो सकते हैं, तो थोड़ा सावधान रहिएगा। जब भी चंद्रमा dhanu और makar से गुजरे तो vrishchik वाले सावधान हो जाएं, स्पेशली इन लव लाइफ। स्वास्थ्य, पेट से आज परेशान रहेंगे भैया, तो थोड़ा खान पान पे एहतियात बरतिएगा, क्योंकि पेट सही तो सब सही। उपाय क्या करना है vrishchik वालों को, आज दाहिने हाथ के अंगूठे पे हल्का सा हल्दी लगा लीजिएगा, बेहद शुभ रहेगा। क्या नहीं करना है, आज किसी भी अजनबी को कुछ राज की बात ना बता दीजिएगा। ग्रे कलर शुभ है, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य है। धनुराशि, चंद्रमा का साथ छूटेगा तो मन की चंचलता को थोड़ा सा नियंत्रण मिलेगा, शिक्षा में आज मन लगेगा। धनुराशि वालों के लिए शिक्षा के स्तर में सुधार की भी संभावना बेहद प्रबल है। धनुराशि वालों को व्यापार, व्यापार में आज निवेश से बचने की आवश्यकता है। थोड़ा सा व्यापार में खर्चा तो बढ़ रहा है, लेकिन अगर ज़्यादा लंबा निवेश कर देंगे वो आपके लिए गड़बड़ रहेगा। आपको अपने आप पर बहुत ध्यान देना है। धनुराशि वालों की स्थिति प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर में आज कोई मित्र मदद करके आपकी नौकरी बचाएगा, नौकरी बस जाते जाते रह जाएगी, स्थिति प्रतिकूल होते होते बच जाएगी, ये सकारात्मक है। धनुराशि, संतान का विशेष लाभ मिलने जा रहा है। अगर आप प्राइवेट सेक्टर में हैं तो पारिवारिक सुख भी आज आपका बढ़ेगा। प्राइवेट सेक्टर में और भी बहुत विशेष लाभ होगा। व्यापार की तुलना में धनु राशि वालों को जो आज प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हैं कारपोरेट में, उनको विशेष लाभ मिलेगा। सरकारी क्षेत्र वालों को आज बॉस के गुस्से का शिकार होना पड़ सकता है, थोड़ा सा अपने आप पर ध्यान दीजिएगा, जवाब देना थोड़ा कम कर दीजिए, ये आपके लिए घातक है। कार्य क्षेत्र में आपकी एक निगेटिव छवि आज जा सकती है। <clears throat> धनुराशि, दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छी स्थिति है, हर एक निगेटिविटी से बाहर निकलेंगे। पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा, कहीं बाहर खाने पीने का कार्यक्रम बन सकता है। धनुराशि, लव लाइफ बम बम स्थिति है, आज कोई बहुत खास आपके दिल को छू जाएगा, ये आपके लिए बहुत सकारात्मक होगा। धनुराशि, लव लाइफ के बाद हेल्थ, हेल्थ इश्यू, थोड़ा सा आंख की तकलीफ बढ़ सकती है और कुछ लेजीनेस आज आपको परेशान करेगा, जैसे एक निगेटिव थॉट्स भी आ सकता है। क्या विशेष उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि धनु है? आज धनु राशि वालों को एक छोटा सा दूब घास, दूर्वा, ग्रीन ग्रास खा लीजिएगा। क्या नहीं करना आज? आज उधार देने से बचना है। बैंगनी रंग शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मकर राशि बेहद सकारात्मक स्थिति है। आज मकर वालों का प्रभाव हर प्रकार से शुभ रहेगा। पढ़ाई में मन लगेगा, हर प्रकार की शुभता बनेगी और परिस्थितियां अनुकूलता देंगी। आज मकर राशि वालों को बहुत अंदर से खुशी मिलेगी। अगर आपकी राशि मकर है, व्यापार करते हैं तो आज स्वास्थ्य की वजह से व्यापार पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। कुछ जल्दीबाजी में आप फैसले भी गलत ले सकते हैं, तो आज बड़े फैसलों को टालने की आवश्यकता है। मकर राशि व्यापार में आज लोन सैंक्शन हो जाएगा। मकर राशि 2 मार्च विजया एकादशी, शनिवार का दिन, सरकारी क्षेत्र और प्राइवेट सेक्टर। अब इन लोगों को बताते हैं। तो पहले प्राइवेट सेक्टर वालों को बता दें, आज नई नौकरी के लिए तलाश करना बंद कर दीजिएगा, आज निगेटिव रिजल्ट रहेगा इसमें। मकर राशि वालों को आज सरकारी क्षेत्र में प्रमोशन भी है और अब तक नौकरी नहीं लगी थी तो आज अपॉइंटमेंट लेटर भी मिल सकता है। आज मकर राशि वालों के गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए महिला कर्मचारी या सहयोगी बहुत हेल्प करेगी। दाम्पत्य जीवन स्थितियां थोड़ी सी प्रतिकूल होंगी, खाने पीने को लेकर या बच्चे को लेकर के आज झगड़ा हो सकता है पति पत्नी के बीच, इस पर विशेष ध्यान दीजिएगा। निगेटिव एनर्जी ना आने पाए आपके घर में, ध्यान दीजिएगा। तो कोई महिला मेहमान अगर आ रही है आज तो टाल दें, कोशिश करें, इग्नोर करें, ये आपके लिए शुभ होगा। मकर राशि नेक्स्ट, अगर आपकी राशि मकर है, लव लाइफ में सिंगल थे तो आज डबल हो सकते हैं। चंद्रमा दोपहर के बाद आ रहा है तो दोपहर के बाद आप प्रपोज कर सकते हैं, आपके लिए शुभ रहेगा। डेट पर जाया जा सकता है। मकर वालों के लिए आज सकारात्मक योग है। नेक्स्ट, अगर आपकी राशि मकर है, स्वास्थ्य के लिए आज चश्मे का नंबर ध्यान दीजिएगा। कुछ आंख के आसपास चोट चपेट की संभावना है तो हेलमेट लगा करके ही बाइक चलाएं, बेल्ट बांध करके कार चलाएं, स्पीड लिमिट का विशेष ध्यान दें। आज शांत चित्त रहने का प्रयास करें।
उपाय क्या करना चाहिए आपको? आज के दिन खिचड़ी का दान कहीं कर दीजिएगा या कुछ अन्य खाने की वस्तु का भी दान कर सकते हैं। संभव है तो खिचड़ी ही बेस्ट रहेगा। क्या नहीं करना है आज? आज लंबी यात्रा अवॉइड करना है। काला रंग शुभ है, तिरपन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कुंभ राशि, शिक्षा के मामले में आज उठापटक बना रहेगा। आज मन ही नहीं लगेगा पढ़ाई में। क्या कर सकते हैं आप? ध्यान दीजिए, मजबूत बनिए। व्यापार, आज व्यापार में कोई धोखा दे सकता है। पार्टनरशिप आज टूट सकती है। आज स्वयं पर बहुत ज़्यादा फोकस्ड रहने की आवश्यकता अगर आप बिजनेसमैन हैं, बिजनेस वुमेन हैं, इस पर आपको विशेष ध्यान देना होगा। कुंभ राशि, नेक्स्ट प्राइवेट सेक्टर, बम बम स्थिति है आज। बॉस भी प्रसन्न रहेगा, सहयोगियों का साथ मिलेगा। आज एक बहुत बड़ा बोझा सर से उतर जाएगा। गवर्नमेंट सेक्टर स्थिति आज अनुकूल रहेगी, नई नौकरी की संभावनाएं हैं या डिपार्टमेंटल एग्जाम देकर प्रमोशन भी पा सकते हैं। आज बॉस भी आपसे प्रसन्न रहेंगे। आज कुछ कुछ होने लग जाएगा दिल में। क्या विशेष उपाय करेंगे ये भी हम बताएंगे, लेकिन पहले क्या जानेंगे मैरिड लाइफ और लव लाइफ। दाम्पत्य जीवन में पत्नी आज रुष्ट हो सकती है, पत्नी के साथ आज नोकझोंक बढ़ सकता है और लव लाइफ की स्थिति आज ठीक रहेगी, यहाँ पर झगड़ा खत्म हो जाएगा। स्वास्थ्य, स्वास्थ्य में आज ब्लड प्रेशर थोड़ा सा परेशान करेगा। उपाय क्या करना है? हल्का सा छोटी उंगली पर दाहिने हाथ के काजल लगा लीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज किसी का अनादर नहीं करना है। सफेद रंग शुभ, छियालीस प्रतिशत का भाग्य आपके साथ। मीन राशि, विलक्षण स्थिति रहेगी। शिक्षा के मामले में आज भाग्यशाली रहेंगे, स्थितियां बहुत अनुकूल कर लेंगे आप। व्यापार की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, विदेश से व्यापार आज <coughs> बढ़ सकता है। रुपए पैसे से आज मजबूत रहेंगे, बिजनेस में निवेश भी किया जा सकता है। प्राइवेट सेक्टर, नई नौकरी की पूर्ण संभावना है। चंद्रमा की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, लाभ के कई रास्ते खुलेंगे। प्राइवेट सेक्टर, सरकारी क्षेत्र, सरकारी क्षेत्र में बॉस के साथ तालमेल बिगड़ सकता है, थोड़ा सा अपने आप पर नियंत्रण रखेंगे तो ठीक रहेगा। दाम्पत्य जीवन, पत्नी आज नाराज हो जाएगी, कुछ उपहार लेके ऑफिस से आइएगा, खुश रखने की कोशिश करिएगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, कोई समस्या विशेष नहीं है। लव लाइफ, यहाँ पर स्थिति थोड़ी सी प्रतिकूल दिखाई दे रही है। हो सकता है कि आज गर्लफ्रेंड बहुत नाराज हो जाए, तो बहुत अपने आप को संयमशील रखेंगे तो अच्छा रहेगा। क्या उपाय आपके लिए है? पहले आप स्वास्थ्य का जान लीजिए। हेल्थ इशू आज ठीक है, कोई समस्या नहीं है। जो पहले से समस्याएं थी उन पर भी आज आपको जीत मिलेगी। हॉस्पिटल से आज स्वयं डिस्चार्ज हो जाएंगे और काम पर सोमवार से फिर से जाना शुरू कर देंगे। क्या आपको आज उपाय करना चाहिए? आज आपके लिए किसी ज़रूरतमंद को दो चार रुपए दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है?
आज इधर की उधर मत करिएगा। केसरिया रंग शुभ, पचपन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तो चलिए अब जानते हैं आज का भाग्याक्षर और सक्सेस की, लेकिन पहले ये बता दें कि आप हमसे 5 मार्च तक गाजियाबाद में मिल सकते हैं, 6-7 को पुणे में और 8, 9, 10 मुंबई में मुलाकात कर सकते हैं। आइए जानते हैं आज का भाग्याक्षर। mesh टाक्षर वृषभ सा, mithun भाक्षर kark छोटी ई, सिंहाक्षर kanya आ, tula वाक्षर vrishchik, dhanu लाक्षर makar ला, कुंभ पाक्षर और meen रा। dhanu makar दोनों ला रहेगा। धनु से चंद्रमा makar में प्रवेश करेगा, नक्षत्र उत्तराषाढ़ है। जल्दी से जानिए आज की सक्सेस की। एक चुटकी नमक किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। Thank you so much आप सबके इस मोहब्बत के लिए, ये प्यार बनाए रखिएगा। हमारे देश का बेटा अभिनंदन सकुशल भारत वापस आ गया है, इसके लिए हम अपने भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को, उनकी कूटनीतिक पहलों को बधाई देता हूं और देश की एकता को भी जिंदाबाद करता हूं कि हम सब ने दिखा दिया सोशल मीडिया के जरिए भी कि हम एक हैं और एक ही रहेंगे। अपने एक जवान के लिए हम पूरा देश एक हो गए थे। सैल्यूट है भारतवर्ष के इस जज्बे को भी। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।